Shut up and sit down.
तो चलिए आइए अब हम लोग LESSON 3 पढ़ेंगे। यहाँ पे हम लोग अपॉस्ट्रोफीज़ के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं अपॉस्ट्रोफीज़ क्या होता है। देखिए अपॉस्ट्रोफी जो होता है वो या तो हम लोग इस तरह से हाइफन दे के एस लगाते हैं, या तो कभी कभी एस के बाद हाइफन लगाते हैं। अब ये क्या है रूल्स, ये सब हम लोग अभी आपको बताएंगे, ध्यान से देखिएगा। Look at the following. अब यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स है, पहले वो हम लोग देखेंगे, उसके बाद हम लोग सेंटेंसेस करेंगे, ठीक है, एक्सरसाइजेस करेंगे। यह राम की पुस्तक है, this is Ram's book. अब यहाँ पे आप ध्यान देखिए, राम की पुस्तक, राम्स बुक, यहाँ पे अपॉस्ट्रोफी कहाँ पर है? देखिए ये जो पोर्शन है, ठीक है, सिंगल इन्वर्टेड कॉमा एस, इसी को अपॉस्ट्रोफी कहते हैं, अपॉस्ट्रोफी एस, ठीक है। ये हम लोग कब यूज करेंगे? जब आप किसी के बिलोंगिंग्स के बारे में बताएंगे। मिस्टर शर्मा कमला के पिता हैं, Mister Sharma is Kamla's father. तो कौन है मिस्टर शर्मा? कमला के पिता। Mister Sharma is Kamla's father. वह रमेश की बहन है, she is Ramesh sister. Ramesh की बहन, रमेश सिस्टर। यह सीता का झोला है, this is Sita's bag. झोला को हम लोग इंग्लिश में बैग कहते हैं। सो यह सीता का झोला है, this is Sita's bag. आगे देखिए, का, के, की, का अनुवाद नाउन में apostrophe S, single inverted comma S लगाकर किया जाता है। याद रखें, single inverted comma S apostrophe का प्रयोग प्राय सजीव के साथ होता है, वस्तुओं के नाम के साथ नहीं होता। देखिए लिविंग थिंग जब होगा तब आपको अपॉस्ट्रोफी एस लगाना है, और नॉन लिविंग थिंग जो वस्तुएं होती हैं उनके साथ आपको अपॉस्ट्रोफी का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। जैसे मेरे गांव का नाम मानपुरा है, इसका जो करेक्ट सेंटेंस है वो होगा the name of my village is Manpura, न कि my village name is Manpura. Manpura एक जगह का नाम है, ठीक है, इसके साथ आप अपॉस्ट्रोफी नहीं लगाएंगे। तो आप क्या बोलेंगे? The name of my village is Manpura. आगे देखिए, हम लोग कुछ एक्सरसाइजेस करेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को यहीं पे पॉज करिए और ये जो एक्सरसाइजेस है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा सामने आता जाएगा, मैं सोल्यूशन देता जाऊंगा, इसको आप सॉल्व करिए, ठीक है।
आइए स्टार्ट करते हैं। ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश। ठीक है, अब हम लोग इंग्लिश में इसको ट्रांसलेट करना है। यह रेखा की कलम है। ठीक है, यह रेखा की कलम है। यह this is किसका कलम है? रेखा, रेखा's पेन। कलम को हम लोग हिंदी में, इंग्लिश में पेन कहते हैं। किसका पेन है? रेखा का। तो हम लोग बोलेंगे this is Rekha's pen. ठीक है, यहाँ पे ध्यान देखिए, रेखा's पेन किसके लिए इस्तेमाल हुआ है? रेखा की कलम। ठीक है, नेक्स्ट, रामू रमेश का भाई है। आइए ये हम लोग करते हैं। रामू रमेश का भाई है, is Ramesh brother. ठीक है, तो रामू कौन है? रमेश का भाई। Ramu is Ramesh brother. Mister Sharma Kamla के पिता हैं। तो मिस्टर शर्मा कौन है? कमला's फादर। ठीक है, आइए हम लोग इसको करते हैं। मिस्टर शर्मा is, किसी का भी नाम होगा तो उसका फर्स्ट जो अल्फ़ाबेट है वो कैपिटल होता है। ठीक है, तो आइए यहाँ पे करते हैं कमला's फादर। ठीक है, आगे देखिए, नेक्स्ट है यह हरि का हाथ है। यह हरि का हाथ है। किसका हाथ है? Hari's hand. This is Hari's hand. किसका हाथ? हरि का हाथ, हरी's हैंड। वह रीता की घड़ी है। वह that is Rita's watch. ठीक है, किसका घड़ी है? रीता का, तो सो रीता's वॉच। आइए और एग्जाम्पल देखते हैं। यह संजय का बक्सा है। बक्सा मतलब बॉक्स। यह this is Sanjay's box. किसका बॉक्स है? संजय का। आगे देखिए, यह चित्रा का नौकर है। किसका नौकर है? चित्रा का। सो चित्रा's सर्वेंट। यह this is Chitra's servant. वह श्याम की स्लेट है। ठीक है, स्लेट जिस पे हम लोग लिखते हैं। तो आइए, तो हम लोग क्या बोलेंगे? श्याम की स्लेट। ठीक है, तो क्या करेंगे? वह that is Shyam's slate. ठीक है। नेक्स्ट, श्री सिन्हा कुमुद के पिता हैं। तो सिन्हा कौन है? Kumud's father. Mister Sinha is Kumud's father. ठीक है, ध्यान से देखिए कैसे हो रहा है, आपको सब इजीली समझ में आता जाएगा। बहुत इजी इजी सेट है। यह उमेश की साइकिल है। साइकिल को हम लोग इंग्लिश में बाईसाइकिल कहते हैं। किसकी बाईसाइकिल है? उमेश की बाईसाइकिल। तो हम लोग क्या लिखेंगे? यह, this is Umesh bicycle. ठीक है। यह रामू का झोला है। किसका झोला है? रामू। सो रामूज बैग। ठीक है, झोला को इंग्लिश में हम लोग बैग कहते हैं। यह, this is Ramu's bag. ठीक है, आगे देखिए, वह मदन का घर है। घर को इंग्लिश में हम लोग हाउस कहते हैं। तो आइए करते हैं। वह, that is Madan's house. ठीक है। वह श्री बोस का कोट है। किसका कोट है? श्री बोस। वह, that is Mister Bose's coat. किसका कोट है? मिस्टर बोस का। ओके। मैं राजन का दोस्त हूँ। मैं राजन का दोस्त हूँ। I am Rajan's friend. ठीक है। सीता श्री झा की पुत्री है। पुत्री मतलब डॉटर। सीता कौन है? झा, श्री झा की पुत्री। Sita is Shri Jha's daughter. ठीक है, तो इस तरह से हम लोग अपॉस्ट्रोफी बताते हैं। ठीक है।